नमस्काल दोस्तों आप सभी का स्वागत है गुजराती चैस चैनल गुजराती चैस जोन में मैं धर्मेंडर मोजीद्रा आपके सामने आज बहतरीन कुछ ऐसी एंड गेम्स दिखाने वाला हूं जो बेजिक और एक्सपर्ट लेवर के प्लेयर को भी आनी चाहिए तो यहां प पार्ट में खेली जाती दोस्तों ओपनिंग गेम मिडल गेम और एंड गेम तो ओपनिंग आप लोग बहुत सारे यूटूब में से अलग लग वीडियो और मेरे भी चैनल में बहुत सारे ओपनिंग के वीडियो में डाउनलोड करता हूं तो उसमें से आप अच्छे तरह मिडल गेम के भी मैंने बहुत सारे वीडियो अपलोड किये हैं आप वो भी देख सकते हैं और मिडल गेम के बाद में लास्ट में आती है एंड गेम तो सबसे शुरुवात आपको एंड गेम सिखने से करनी चाहिए क्योंकि एंड गेम अगर आप सिख जाओगे तो एंड ग आप यहां पर एंड गेम तो सबसे पहले घृट अपोजिशन दोस्तों यहां पर अपोजिशन यानि किंग और किंग के बीच में जब एक स्टेप का डिस्टंस रहता है तब उसे अपोजिशन कहता है जैसे कि यह जो अपोजिशन है आपके सामने यह वर्टिकल यानि standing line दोस्तो mostly vertical opposition draw के लिए काम में आती है अगर आपके पास कोई pawn बचा नहीं है और आपको game draw करनी है तो आपको vertical opposition का rules पता होना चाहिए और अगर आपके पास extra pawn है और आपको game win करनी है तो आपको यहाँ पे sleeping opposition मतलब horizontal opposition का rule पता होना चाहिए तो देखे यह दोस्तो vertical opposition है यहाँ पे हम draw करेंगे हमारे पास white pieces है और हम सामने होले के पास black एक pawn extra है यहाँ पे आपको king को कब कैसे चलना यह खास ध्यान रखना है सबसे पहले हम खेलेंगे king d4 black reply देगा king e7 अब जब भी सामने होला king pawn के side में मतलब slipping line में बिलकुल उसके बाजु में आता है तब आपका king उसके सामने केलना है बिलकुल vertical में जैसे वो check देगा king d5 अब उसे pawn save करना है तो king d7 कमपलसरी मूँ है अब फिर से आपको pawn की line में नीचे आना है vertical में ही याद यह रखना है कि king अगर इस side आता है pawn के बाजु में तब आपका king उसके सामने आएगा जैसे यह check दिया king back side और फिर वापस से और इसी तरह आपको यह position last match tailmate करके देगी जैसे फिर वापस king नीचे king c4 king c2 check king d2 king d4 यहाँ पर गलती कर दी तो आप loss हो जाओगे जैसे कि यहाँ पर force move आपको king d1 खेलना है अगर इसके बज़े आपने king c1 या फिर e1 कर दिया तो सामने वाले को sleeping position मिल सकती है और वो जीट जाएगा यहाँ पर आपको king d1 ही खेलना है त्यान रखो king d1 के बाद वो king अगर इस side आता है तो king c1 अगर सामने वाला king e3 पर आता है तो आपका king आएगा e1 check king d1 और finally इसके king को d3 पर आना होगा और यह हो जाएगी stalemate और आप game drop कर सकते हो तो यह है vertical opposition की position ऐसे ही अगर आपके पास extra pawn है तो sleeping opposition आपको ले लेनी है sleeping opposition के लिए आपका king pawn से उपर होना चाहिए जैसे कि यहाँ पर वाइट का turn है तो game draw होगी लिकिन black का turn है तो white को opposition मिल जाएगी जैसे कि king d6 तो आपको king force करना है अगर वो king slip चलता है तो आपका king opposition में sleeping में चलाना है यह ध्यान रखो सामने नहीं लेना है वनना ड्रो हो जाएगी तो sleeping में आपका king होना चाहिए जैसे कि king इदर आता है तो फिर से आप force करो और जब आपका king 6th rank पे आ जाए तब आपको pawn चलाना है two step king d8 और one step king e8 और इसके बाद king c7 और अब यह तीन हो स्क्वेर आपके कंट्रोल में है और आप आसानी से queen बना सकते हो तो दोस्तों यह थी वर्टिकल पोजिशन की पोजिशन और आपको समझा गया होगा कि वर्टिकल होता है तो game draw होती है और sleeping पोजिशन होती है तो game win हो अगर आपको सही जगा पर king ले जाना आना चाहिए यहां पर हम देखते हैं white के पास अगर रूख है और black के पास bishop बचाए तो black का king कौन से corner में होना चाहिए तो आपको खास यह याद रखना है कि black का king आएगा कि आपके पास जो color का bishop है उसके opposite color के corner में आपका king होना king इस corner में होना चाहिए white square में क्योंकि आपके पास dark square का bishop है आप bishop को ऐसे ले जाएंगे और फिर यह दो जगह पर आप bishop चला के ड्रौ कर सकते हो white कभी भी इसे checkmate नहीं कर सकता जैसे कि उसने 7th rank control कर दिया है और उसका king suppose आपके bishop और king के पास में फिर भी game draw ही होगी क्योंकि यह king bishop पे अटेक नहीं कर पाएगा और जब भी वो नद्दिक आएगा तो फिर game stalemate होगी अगर उसने यहां पर चैक दिया तो आप bishop इंटर पोस करोगे फिर उसका king move करेगा तो stalemate हो जाएगी तो यह position आपको लानी है अगर आपके पास अकेला bishop बच जाता है तो रुक के सामने आप कैसे ड्रॉ कर सकते हो इसके बारे में मैंने बता है तो खास ध्यान करके आप इसके practice भी कर में करके देख लेना यह game always draw होती है book draw कही जाती है लेकिन draw करना आना चाहिए correct corner square में आपका king होना चाहिए तो इसले दूसरी end game देखते है 7th rank में अगर रुक वाला pawn है तो और आपके पास साथ में एक night भी है जैसे कि back side से वह support करता है लेकिन आप अपने king को control किये है और opponent का king दूर है फिर भी यह position में आप मुझे बता सकते कि यह game win है या draw है तो दोस्तों यह game always draw होगी always draw जैसे कि आप यहाँ पे खेल के देख सकते हैं कि white king h1 black king नद्दिक लाएगा और ऐसे ऐसे white king corner छोड़े करने फाइनली जब king नद्दिक आएगा और और नद्दिक आने के कोशिस करेगा तो game stalemate हो जाएगी तो यह यहाँ भी आए नहीं सकता उसे गुम फिर के इधर आना होगा तो भी game draw ही होगी आप कैसे भी खेलो तो यह position आप के सामने यह draw है तो दोस्तों knight और rook वाला pawn अगर 7th rank में है knight भले ही पीछे से support करता है तो भी game draw होती है हाँ अगर यही pawn एक step आगे होता और knight उसे पीछे से support करता है तो यह game win है 7th rank पे नहीं है 6 rank पे pawn है तो always winning है यह ध्यान रख दोस्तों यहाँ पर कैसे win होता है हम देखत से खेल के तो यहाँ पर king b6 king फिर king f4 जैसे king दिक आता है तो यहाँ पर still bit की position नहीं आएगी क्योंकि हमने pawn 7th पर नहीं रखा है king अगर इधर आता है तो king यहाँ पर king इधर आता है तो यहाँ पर knight खेलेंगे वेटिंग मूं में जैसे king जीवन आता है as to check अगर king corner में जाएगा तो knight check mate हो जाएगी और king बहार निकलेगा तो यहाँ पर queen promote करके फिर उस जगा पर अराम से जीच सकते हो तो दोस्तों यह भी याद रखना है आपको कि knight के साथ में rook वाला pawn अगर 6th rank पर है तो आप जीच सकते हो लेकिन 7th rank पर है तो always draw होती है draw कैसे करनी है यह आपको अच्छी तरह से मैंने बता दिया है तो दोस्तों यह है knight pawn की end game हमने देखा rook versus bishop और अब हम देखेंगे queen versus 7th rank pawn दोस्तों queen के सामने अगर 7th rank pawn है तो यह कुछ चीजे याद रखनी है आपको कि अगर आपका pawn rook वाला pawn है और यह pawn यहाँ पर one moon में queen बन रही है और सामने वाले के पास queen भी है तो भी यह game draw होगी यहाँ पर आपका king जैसे कि यह position में है 7th rank में one moon में queen बन रही है तो यह always draw है अगर यह pawn bishop pawn है तो भी draw है तो rook pawn और bishop pawn mostly draw होती है कुछ position exception होती है यहाँ पर देखते कैसे draw होगी bishop pawn में check king आपको corner में ले जाना है check king से pawn को support करना है check अब यहाँ पर आपको दोस्तों king को corner में ले लेना है अपने pawn को छोड़ देना है मन्ने के लिए छोड़ देना है अगर वो आपके pawn को capture करता है तो stalemate हो जाएगी और नहीं capture करता है तो आप threat दे रहे हो कि next move में queen बना रहा हूँ तो यह always draw होती है कुछ position exception है वो में बात में बताऊंगा तो चलिए देखते हैं bishop pawn और rook pawn always draw against queen लेकिन knight pawn king pawn और queen pawn मतलब जो फाइल में है knight वाली फाइल में pawn होता है उसले हम knight pawn कहेंगे तो knight pawn king pawn queen pawn यह always win है queen के लिए ना कि pawn के लिए यह ध्यान दखना है अब देखो हम यहाँ पर कैसे win करेंगे तो सबसे पहले queen versus pawn one move में सामने वाला challenge करता है कि मैं queen बनाता हूँ तो उसे आपको win कैसे करना है तो सबसे पहले आपको close आने है check king g1 अब जैसा ही सामने वाले का king pawn के पीछे दबता है तब आपको king चलाने का मौका आएगा क्योंकि वो next move queen नहीं बना सकता अब वो queen बनाने के लिए king चलेगा तब आपको close check देना है वापस अगर king इधर आता है फिर check देना है फिर से आप king यहां से check देते हैं अब king इधर आएगा अब आपको pawn को capture करने के लिए attack करना है अब आप attack करोगे तो उसे बचाने के लिए support करेगा support करते ही आप ऐसे check देविए king g1 आएगा और फिर आपको king चलाने का ऐसे मौका मिलेगा तो one by one आपो ऐसे ऐसे करके check अगर king आप तो किंग उपर आता है तो यहां से check king इदर आता है तो close check और फिर pawn पर attack और फिर से check king corner में और फिर king चलाने का मौका में इदर आया वापस से हम वही trick यूज़ करेंगे check and king उपर अगर बाहर निकलता है तो फिर से हम check देंगे इदर आता है तो हम यहां पर एक बार चेक इसे बचाना है तो इधर ही आना पड़ेगा और हम किंग ले आएंगे और फाइनली यहां से चेक्मेट कर सकते हो तो दोस्तों यह क्वीन वर्सीज सेवन्थ रेंग पॉन की स्ट्रेजी थी मैं बहुत सारी एंड गेम आपके लिए नेक्स वीडियो में भी लेके आने व रहेगी तो ऐसा ही बहुत सारे डेर सारे वीडियो आपके लिए में बनाता रहूंगा तो चलिए नेक्स वीडियो के लिए जय हिंग जय गुर्जात